हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका सी ch kitchen recipe में। तो आज मेरे किचन में बनेंगे हरे मटर के हरी दाल, जिसे निमोना भी बोलते हैं, हर जगह अलग-अलग भाषा में बोलते हैं लोग। तो ये देखिए, हमने मटर को छील लिया है और मटर का दाना निकाल करके भाप लिया हम। अब इसको हम पीस लेंगे और फिर रखेंगे कढ़ाई, तेल को गरम करेंगे। यहाँ पे हमने डाल दिया जीरा, थोड़ा सा हींग। हींग की खुशबू तो बहुत अच्छी लगती है, जिसे नहीं पसंद है वो स्किप कर सकते हैं। और इसमें गया सूखा मिर्च, हरा मिर्च और अदरक और लहसुन को हमने कूट लिया था। अब इसको हम भून लेंगे और अब डालेंगे इसमें टमाटर। हमने एक टमाटर काट कर डाल दिया है मीडियम साइज़ का। अब इसमें थोड़ा सा हम नमक पिंच करेंगे और फिर ढक लेंगे। टमाटर हमारा सॉफ्ट हो चुका है। अब इसमें हम डाल देंगे हल्दी, जीरा और धनिया पाउडर। बस इतना ही मसाला, ज़्यादा मसाला डाल देने से मटर जो है अपना स्वाद छोड़ देता है, बस मसाले की ही स्वाद आती है, इसलिए इसमें मसाला कम ही डालना चाहिए। ये देखिए, हमने दाल को पीस लिया था मटर को, और अब इसमें हम डाल लेंगे। मटर हमारी उबल चुकी थी तो ज़्यादा पकाने का भी कोई वो झंझट नहीं है। इसमें जाएगा नमक। आप लोग इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत झटपट बनने वाली ये recipe है, दाल है। और रोटी चावल के साथ बहुत अच्छा लगता है। आप चाहें तो इसके साथ सब्जी भी बना सकते हैं, और नई सब्जी हो तो इसे पापड़, चटनी, सलाद के साथ इसे खा सकते हैं। देखिए बहुत tasty लगता है। तो फ्रेंड्स, वीडियो के एंड में आप लोग से छोटी सी रिक्वेस्ट है हमारी कि video pasand aayi हो तो हमारी recipe को लाइक और चैनल को subscribe, share करना ना भूलें। धन्यवाद।